दे स्कूल फेट आज स्कूल मेले का दिन है पेपा को मेले में आना अच्छा लगता है ये हैं पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शेप, डैनी डॉग, रिबेका रैबिट और पेड्रो पोनी हेलो दोस्तो मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है मुझे भी, तुम्हें क्या अच्छा लगता है, फेस पेंटिंग करना, गुबारे पसंद है, मुझे सबसे ज़्यादा उचलने वाला कासल पसंद है, मुझे सब कुछ अच्छा लगता है, बहुत अच्छी पसंद है पैपा, फिर मिलेंगे पैपा, फिर मिलेंगे, जॉर्ज तुम्हें सबसे अच्छा क्या लगता है दाइनसौर याओ याओ ओ डिया मेले में कोई डाइनसौर नहीं है जॉज शायद हम एक डाइनसौर गुबारा ले सकते हैं आपको यकीन है उनके पास डाइनसौर गुबारे हैं डैडी पिग हाँ जरूर होंगे ममी पिग क्या पहले मैं और जोज अपना मूँ पेंट कर लें आहां क्यों नहीं मिस रैबिट ने पैपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है तो यह लो सूजी अब तुम्हें एक टाइगर जैसी लगती हो थैंक यू मिस रैबिट मुझे तुम्हारा चहरा अच्छा लगा सूजी क्या तुम पुसी कैट हो नहीं मैं टाइगर हूँ पैपा तुम अपना चहरा पेंट कराना चाहती हो हाँ बिल्कुल मुझे बनना है एक एलिफिंट ओ डियर मैं एलिफिंट बनाना नहीं जानती मैं टाइगर बना सकती हूँ ठीक है टाइगर बना दीजिए लो हो गया पेपा अब तुमें एक टाइगर हो मैं टाइगर हूँ जोर्ज तुम क्या बनना चाहते हो टाइनोसार एक डाइनोसार उसके बजाए एक टाइगर कैसा रहेगा मैं अच्छा टाइगर बनाती हूँ महीं कैसे पता क्योंकि टाइगर बड़ी बिल यहा हो अर मैं एक बिल्ली हूँ कैंडी कह तुम मियं हमें सिखा सकते हो टाइगर कैसे बनते हैं टाइगर बहुत धीने धीने चलते हैं और फिर कुटे हैं टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं पर जब खुश होते हैं तब पर करते हैं पर हेलो बच्चों ओ ये क्या है तुम सब टाइगर्स हो और मैं उन्हें सिखा रही हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं तुम चोटे टाइगर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिल्कुल ठीक हमें जॉज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूना है तुम सब को गुबारे दिलाते हैं अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारे चाहिए जरूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलिफिंट का गुबारा ले सकती हूँ ये तुम्हारे लिए पैपा मुझे कांगारू चाहिए एक लाइन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरिट वाला हां मेरे पास ये सब हैं और सबसे जरूरी है हमें एक डाइनसार का गुबारा चाहिए जॉर्ज के लिए ओ दिया मेरे पास डाइनसार का कोई गुबारा नहीं है मेरे पास एक आइडिया है क्या हम ये दो लंबे गुबारे ले सकते हैं सब लोग उसको देखो डाडी पिग वह पारे से क्या कर रहे है बन गया क्या कोई बता सकता है ये क्या है ये का गरू है नहीं ये है डाइनासार बिल्कुल ठीक डाइनासार डाडी पिग ने एक डाइनासार गुबारा बनाया अब वह उचलने वाला कासल पैपा को उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है साब को उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है Mr. Dinosaur is lost George का मन पसंद खिलाना है Mr. Dinosaur Dinosaur George को Mr. Dinosaur बहुत पसंद है कभी-कभी जोर्ज को Mr. Dinosaur से प्यापा को डराने में मज़ा आता है वह बहुत दरावना है खाने के वक्त Mr. Dinosaur जोर्ज के पास पैठे है ये क्या हो रहा है ये तुम थे George या फिर Mr. Dinosaur Dinosaur दहाने के समय जोर्ज Mr. Dinosaur को अपने साथ नहलाता है गुद नाइट पैपा गुद नाइट ममी गुद नाइट जोर्ज और गुद नाइट Mr. Dinosaur जब जोर्ज सोने के लिए जाता है तो Mr. Dinosaur भी उसके साथ सोते हैं जोर्ज का मनपसंद खेल है Mr. Dinosaur को ऊपर हवा में उच्छालना और उन्हें पकरना जब वह वाबस नीचे गिरते हैं पैपा और डैडी पिग ड्रॉट्स खेल रहे हैं मैं चीत कहीं डाडी शाबाश पैपा जोर्ज जोर्ज क्या बात है बेटा डाइनसौर जोर्ज, Mr. Dinosaur खोगे क्या जोर्ज ने Mr. Dinosaur को खो दिया फिक्र मत करो जोर्ज, हम Mr. Dinosaur को ढून लेंगे ये तो एक जासूस का काम है जाडी क्या होता ये जासूस पैपा जासूस एक खास व्यक्ति होता है जो चीजें ढूणने में माहिर होता है मैं मैं जीजें ढूनने में माहिर हूँ तो ठीक है पैपा ही जासूस है जोर्ज, मैं हूँ जासूस मैं मदद करूंगे Mr. Dinosaur को ढूनने में मुझे लगता है जासूस को जॉच से कुछ आसान से सवाल पूछने चाहिए जॉच मिस्टर डाइनसौर कहा है जॉच नहीं जानता कि मिस्टर डाइनसौर कहा है जासूस को सोचना चाहिए कि मिस्टर डाइनसौर कहा हो सकते हैं मुझे पता है मुझे पता है वो कहा है जो जब भी नहाता है Mr. Dinosaur उसके साथ होता है तो Mr. Dinosaur टब में होंगे Mr. Dinosaur टब में नहीं है ओ Mr. Dinosaur जोड़्ज के बिस्तर में भी नहीं है जोर्ज के बिस्तर में भी नहीं है शायद हमें गार्डन में ढूलना चाहिए हाँ गार्डन में भी खहने वाली थी मिस्टर डाइनसृर कहां है मिस्टर डाइनसृर को ढूलना बहुत मुश्किल हो रहा है जोर्ज, तुम्हें मिस्टर डाइनरसौर को हवा में उछाना पसंद है! मुझे लगता है इस बार तुम्हें नेमिस्टर डाइनरसौर को थोड़ादा उपर उछाल दिया है! वो वह है! मैंने उने पहले देखा! शाबाश पेपा तुम सच में एक बहुत अच्छी जासूस हो जोर्ज मिस्सर डाइनसार को वापस पाकर बहुत खुश है शायद पेड़ों के पास डाइनसार से खेलना एक अच्छा एडिया नहीं है साफ सपाई करना पेपा जोर्ज अपने कमरे में अपने खिलोनों के साथ खेल रहे हैं जोर्ज चलो गुडिया डाइनसार के साथ खेलते हैं वो क्या है एक बरंकर राक्षस है डाइनसार राइनसार है बचाओ बचाओ डाइनसार के बाहर के कमरे में अखबार पढ़ रहे हैं ममी पेग अपनी किताब पढ़ रही है बचाओ वो क्या कर रहे हैं पेपा जोर्ज क्या चल रहा है यह इतना शोर कैसा वो बचाओ बचाओ यह क्या हो रहा है कितना शोर कर रहे हो और फर्श पर यह कितना सामान पढ़ा है इस पर गिर किसी को चोट लग सकती है कोई सचमच गिरा है और उसे चोट भी लगी है अरे बापरे मैं चारे डाडी पेग अब चलो बच्चो थोड़ी साफ सफाई कर ले पर ममी हम गुडिया और डाइनसौर से खेल रहे हैं सफाई करने के बाद तुम खेल सकते हो पर ये तो सारा जॉर्ज का सामान है अच्छा सचमच तो ये जॉर्ज का ही खुबसरा ड्रेस होगा है ना नहीं शायद थोड़ा सा सामान मेरा है तो चलो मैं सफाई करने में जॉर्ज की मदद करूगा और ममी पेग पेपा की क्योंना हम रेस करें लड़किया और लड़कों के बीच वहतरीन आइडिया है देखते हैं पहले सफाई कौन करता है एक दो तेन हम जीत रहे हैं नहीं बिलकुल नहीं यह रहा ओ यह क्या है टेरी मैं तुम्हें कब से डून रही हूं जल्दी पेपा टेरी को अपने खिलोने के बकसे में रखो डाल दिया अब यह किताबे बढ़िया यह क्या है यहाँ टाइनसार की किताब है यह जोज की पॉपप किताब है यह टेरानसोरस रेक्स है टाइरानसारस रेक्स हाँ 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 सही कहा तो यह तो प्रांटसोरस है प्रांटसोरस है बिल्कुल सही और यह है ट्राइसेराटॉप्स ट्राइसेराटॉप्स सबस्으 हाँ क कहा जॉर्ज। जॉर्ज को डाइनसूर्ज बहुत पसंद है। यारी जॉर्ज आपने सफाइय करना रोग दिया है। आप रेस हार जाओगे। अरे हां रेस हार जाओगा। चलो जॉर्ज ये किताब वापस रख दो। टैडी आप दीरे दीरे सपाय कर रहे हैं मामी और मैं जीतने वाले हैं हम जीतने वाले हैं हम जीत गये हम जीत गए हम सब जीत गए देखो कमरा कितना साफ लग रहा है हुले! इसका साफ कमरा है! सबको शाबाजी मामी, अब जब हमने कमरा साफ किया है तो क्या हम गुडियों और डाइनसार से खेल सकते हैं? हाँ, अब तुम अपना खेल शुरह कर सकते हो येपी! मेरी सारी गुडियां कहा है? मिस्टर डाइनसार कहा है? मिल गए… मिल गए! ताइनसार! ये ये डाइनसार है! मचाँ! मचाँ! कमरा फिर से गंदा हो गया चलो, थोड़ी देर के लिए तो साफ था पेपा और जॉज के यहां फैंसी ड्रेस पार्टी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है पेपा ने परियों की राजकुमारी की ड्रेस पहनी है और जॉज ने डाइनसौर की ड्रेस पहनी है डाइनसौर यहां पेपा के दोस्त, कैंडी काट, सुजी शीव, जानी डॉग, रबेका रबिट और पेड्रो पोनिग सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो मैं असली नर्स नहीं हूँ, मैं तो फ्रेंशी डेस आली नर्स हूँ हाहा, बहुत अच्छे अरे वा, ये कौन आये है मैं हूँ पाइरेट, मुझे सब डरो मैं जादूगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ नए, मैं एक जोकर हो हाहा, बहुत अच्छे तुम क्या बनी हु रिबेका रबिट? मैं काजर हूँ बढ़ी हा, अंदर आ जाओ एक फेरी प्रिंसिस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोस्तो? हेलो, पेपा हेलो, सुजी मैं हूँ राजकुमारी पेपा तुम्हें मुझ से जुग कर बात करनी चाहिए हेलो, राजकुमारी मैं हूँ नर्श सुजी मुझ खोल कर कहिए आ, आ आ नए मैं हूँ जोकर कुछ मजेतार करो रिबेका तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो? मुझे गाजर पसंद है ताइनिशौ पापरी तरावना डाइनिशौ पेपा आईने मैं खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आईने बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हेलो, पेपा हेलो, मैं परियो की राजकुमारी हूँ और मैं जादूगर्नी मेरे पास एक जादूई छड़ी है मेरे पास भी जादूई छड़ी है मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ और मैं भी तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ काइनिस्यो मैं जाजू जाज तो खुद को देखकर ही डर गया ओफो जाजू आइने में तुम ही हो मैं बच्चों अब ये तैय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रिस किसने पहना है अब जज कौन बनेगा मैं मैं ये पेपा की पाटी है तो जज भी उसे बनना चाहिए मैं जज हूँ तैड़ी जज क्या होता है? जज तैय करेगा अच्छा ड्रेस किसका है अरे वह पेपा ये तैय करेगी कि कि इसकी ड्रेस सबसे अच्छी है Suzy, क्या मैं तुम्हारा ड्रेस देख सकती हूँ? मैं नर्स Suzy हूँ, मैं लोगों को ठीक करती हूँ शाबाश, नर्स Suzy, अब डानी? मैं हूँ पाइरेट, मुझसे सब डरो अब कैंडी? मैं जादूगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ मैं परियों की राजकुमारी और मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ बच्चो, बच्चो सारी मामी अब कौन? मैं जोकर हूँ कितना मज़ेदार है और रिबेका? मैं गाजर हूँ अरे वाँ और मेरा चुटा भाई जोज टर्रामना डाइनसौर बनाए सबके ड्रेस बहुत अच्छे है अब तुम बताओ, विजेता कौन है? अरे हाँ और विजेता है पेपा पेपा, तुम खुद को नहीं चुन सकती तुम जज हो नहीं कर सकती तुमें कोई और विजेता चुनना होगा ठीक है, गाजर जीती वाँ थैंक्यू पेपा को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है सभी को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है तॉंडर स्टॉप प्यारा और सुनेहरा दिन है पेपा और जॉज पिक्निक मना रहे हैं ये लो तुम्हारे लिए औरंज जूस क्या कहना चाहिए टेडी? बाद बाद थैंक यू पेपा ओ कोई बात नहीं टेडी और ये है औरंज जूस तुम्हारे लिए डाइनसौर और तुम्हें क्या कहना चाहिए? बहुत अच्छे मिस्टर डाइनसौर क्या टेडी और मिस्टर डाइनसौर को कुकी चाहिए अव हमें बहुत भूक नहीं है इसलिए पेपा और जोज सारी कुकी स्का सकते हैं थेंक्यू टेडी यह अजीब आवास कैसी पेपा जोज जल्डी घर के अंदर आजाओ ममी एक बहुत ही डरावनी आवाज आई यह गड़गड़ा हट है पेपा इसका मतलब बहुत ज्यादा बारिश के साथ तूफान आएगा जल्डी बारिश रोने से पहले घर के अंदर आओ गबराओ मत बारिश आने में अभी बहुत देर है अकाश जादा और जादा गहरा होता जा रहा है तूफान आने वाला है पेपा जोच क्या तुमने बगीचे से अपने सारे खिलोने लाए ताइनिसार अच्छा है मिस्टर डाइनिसार सुरक्षित है तेड़ी मैंने तेड़ी को वहे पर छोड़ दिया वो गीला हो जाएगा पेपा टैड़ी पिक तुम्हारा टैड़ी ले आएंगे जल्दी करो टैड़ी पिक अभी बारिश होने वाली है मुझे तूफानों के भारे में सब पता है अभी तो बारिश आने में बहुत वक्त है मुझे लगा ही था बारिश होने में बहुत वक्त है पेचारा टेडी पूरा भीग गया हाँ बेचारा टेडी चलो उसे सुखाते हैं पेचारा टेडी यह लो टेडी तुम सूख गये आच्छो पर बेचारे टेडी का क्या मैं भी तो भीग गया हूँ ओ, सॉरी डाडी पेग, आपको भी सुखा देते हैं, ये देखो डाडी पेग, बलकुल सूख गए, पारिश का पानी घर के अंदर आ रहा है, फर्ष गिली हो रही है, अरे बापरी, अब हम क्या करेंगे डाडी पेग, शिंता की कोई बात नहीं, डाडी पेग, बूंदे इकठा करने के लिए बाल्टी का इस्तमाल कर रहे है, शाबाज डाडी पेग, बहुत ही आसान था, ये क्या, जल्दी, पानी जमाकाने के लिए कुछ और लेकर आओ, बहुत अच्छे पेपा, बहुत ही आसान था, मामी, मुझे बहुत डेर लग रहा है, टरो मत बच्चों, कुछ नहीं होगा, हर एक चमक और शोर के बीच गिन्ती करते हैं, और ज्यादा गिन्ती करने से तुफान दूर चला जाएगा, एक, दो, तीन, तीन, पर, एक, दो, तीन, चार, पांच, पर, तुफान दूर जा रहा है, तुफान शान्त हो गया है, हुले, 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 पोस्ट मेंन मिस्टर जेबरा पेपा के घर पर एक पार्सल दे रही है आपके लिए पार्सल है मिस्टर पीग थांक यू मिस्टर जेबरा बाई बाई यह तेखो मेरे लिए अभी पोस्ट एक पार्सल राया है चलो बताओ इसके अंदर क्या हो सकता है ताइनशूर ओ जौर्ज, तुम हमेशा हर चीज को डाइनशूर ही कहते हो इतने चोटे पारसल में डाइनशूर कैसे हो सकता है मुझे लगता है ये लेके लोना है तुम बहुत करीब हो मुझे पता है इसमें क्या है? आपका नया कैमरा डाडी पिक का नया खिलोना बिल्कुल सही ये मूवी कैमरा है हम इससे फिल्म बना सकते हैं और उसे टीवी पर देख सकते हैं क्या मैं से पहले इस्तमाल कर सकती हूं? इसे इस्तमाल करना तुम्हारे लिए थोड़ा मुश्किल है मुझे भे इंस्ट्रक्शन्स पढ़ने होंगे ये तो मेरे लिए भी मुश्किल है सुजी शीप की ममी के पास एक मूवी कैमरा है वो उसे ऐसे स्विच आउन करती है ओहो, शाबाज पेपा मूवी थ्री थाज़न खरीदने के लिए शुक्रिया मैं आपकी पहली मुवी शूट करने के लिए बेताब हूँ क्या इस आवाज को बंद करने का कोई तरीका है? मुझे नहीं पता मुवी थ्री थाज़न खरीदने के लिए शुक्रिया सुजी के कैमरा में ये बटन दबाने से ये आवाज बंद हो जाती है मुवी थ्री थाज़न अब वो आवाज नहीं आएगी शाबाश पेपा तो पहले किसका विडियो लू? डैड़ी मेरा लीजिए ओके पेपा हेलो मैं हूँ पेपा पिग शलो आजाओ सब लोग हेलो मैं हूँ पेपा पिग हेलो मैं हूँ पेपा पिग चलो आपको इन नया विडियो बनाते हैं मैं जानती हूँ डाड़ी पिग आप कमरे से बाहर जाएए हम आपके लिए एक मूवी बनाएंगे अच्छा इडिया है जब तक ममी पेपा और जॉज एक सीक्रिट मुवी बनाते हैं तब तक डाडी पिक को किचन में रुखना होगा जांकना नहीं डाडी पिक अब हम सबको कुछ करना होगा जॉज पहले तुम करोगे क्या हो गया क्या मैं अंदर आके देख सुकता हूँ हो गया अब आप अंदर आ सकते हैं जॉज ने एक मुवी बनाई है और पेपा ने भी तो चलो पहले जॉज की मुवी देखते हैं इसमें जॉज एक डाइनसार बना है ये तो बड़ा डरावना डाइनसार बना है यह क्या जोज ज़र गया ज़रो मत जोज टीवी पर कोई असली डाइनसौर नहीं है वो त्राइनसौर अब पेपा की मुवी देखेंगे अब यह कौन है मैं हूँ डाडी पिग हो अच्छा मेरा पेट बहुत बढ़ा है क्योंकि मैं बहुत सारी कुकीज खाता हूँ मेरा पेट बढ़ा नहीं है पर यह बाद साच है कि मुझे कुकीज पसंद है अब जितनी ज्यादा खाएंगे आपका पेट उतना ही बढ़ा होगा चलो अब आगे क्या है यह है मेरा प्यारा चोटा भाई जोज यह है ममी पिग और यह है असली डाडी पिग प्लेग्रूप पैपा और जॉर्ज प्लेग्रूप में जा रहे हैं यह जॉर्ज का पहला दिन है जॉर्ज क्या तुम्हें प्लेग्रूप में जाना अच्छा लग रहा है तैडी मुझे लगता है जॉर्ज अभी प्लेग्रूप के लिए बहुत छोटा है वो ठीक रहेगा पैपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसार वहां उसके साथ रहोगे लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ खेलना चाहती हूं ना कि जॉर्ज और उसके डाइनसार से हम पहुंच गए तैडी आपको यकीन है जॉर्ज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है बाई बाई मैडम गजल प्लेगोट के बच्चों की देख भाल करती है हेलो यह है मेरा छोटा भाई जोज हेलो जोज काश मेरा भी एक जोड जैसा एक छोटा भाई होता सच में हेलो मैं हूँ डानी डॉग क्या यह डाइनसार है यह सिर्फ एक खिलोना डाइनसार है डाइनसार शानदार डाइनसार सच में टरावना है यह शानदार है जोज मेरा भाई है और वह कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जोज पर गर्व है जलो हम जोज को बताते हैं कि तस्वीरे कैसे बनती हैं जोज की पैंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हाँ मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखाऊंगी फूल कैसे पैंट करना है जोज आज मैं तुम्हें सिखाऊंगी फूल कैसे पैंट करते हैं पहले तुम्हें बड़ा सॉकल पैंट करो नहीं जोज ये रंग सही नहीं है अब तुम्हें की पत्तियों को पैंट करो जोज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडियों पत्तियां पैंट करो परफेक्ट जोज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पैंट किया है ये बहुत अच्छा है पैपा और जोज ने पैंट किया है एक डाइनसौर जोज और पैपा की तस्वीरों को दिवार पर लगाना चाहिए पैपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए हाँ मुझे है घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लेने आ गए हैं क्या जोज फिर से आ सकता है हां और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जोज एक और डाइनसौर की थस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसौर कैसे पेंट करते हैं शांदार हाँ शांदार शांदार लंच पेपा और जोज दादी और दादा पिक के घर लंच पर आए हैं दादी पिक, दादी एग हलो मेरे प्यारी बच्चों खाने के लिए बगीजे से कुछ सबजिया लाना चाहोगे जी दादी दादा पिक, जे देगी हलो पेपा जोज ये है दादा पिक का सबजियों का बगीचा ये सारी सबजिया उन्होंने खोद उगाई हैं ये क्या है? डाइनसौर एक डाइनसौर चलो बच्चों खाने के लिए कुछ सबजिया चुनते हैं पेपा तुम्हें टमाटर पसंद है? जी दादा पेग जोज क्या तुम्हें टमाटर पसंद है? ना जोज को टमाटर पसंद नहीं है तुम्हें सलाद के पत्ते पसंद है? जी दादा पेग ना जोज को सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं ओफ़ओ मेरे पास कुछ तो ऐसा होगा जो जो जोज को पसंद हो क्या तुम्हें खीरा पसंद है? यक जोज को खीरा पसंद नहीं और सलाद के पत्ते भी पसंद नहीं और टमाटर भी नहीं तो जोज तुम्हें कौन सी सबजी पसंद है? चोकलेट केक पुट्टु जोज चोकलेट केक कोई सबजी थोड़ी है सबजियों का जब अच्छा सलाद बन जाए तब शायद जोज को वो पसंद आएंगी वाँ बढ़िया टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पहले इन्हें अच्छे से दूना होगा पैपा और जोज दादी पिग की सबजिया धोने में मदब कर रही है पस अब दूना बहुत हुआ दादी पिग ने टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे का सलाद बनाया दादा पिग, सबको लंच पे बुलाईए लंच दादी पिग ने खाने में पिज़ा बनाया है और ये रहा सलाद दादा की टमाटर, सलाद पत्ते और खीरे की साथ खाना शुरू करो जोज ने अपना पिज़ा खाया पर जोज को टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा पसन नहीं ओ, जॉर्ज, क्या तुम्हें सलाद पसंद नहीं? नहीं जॉर्ज, इस ताजे टमाटर का एक टुकड़ा खाकर तो देखो या जॉर्ज, ये खीरा है, डादा पिग ने इसे अपने बगीचे में उगाया है याक सलाद पत्ते का एक टुकड़ा खालो, बहुत ही स्वादिष्ट है ओहो, रो नहीं, जॉर्ज देखो, मैं क्या बनाता हूँ अब ये बन गया है डाइनसौर डाइनसौर जॉर्ज जॉर्ज को डाइनसौर बहुत पसंद है जॉर्ज, टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा खा रहा है शाबाश जॉर्ज थोड़ा और लोगे जॉर्ज बहुत गया जॉर्ज, क्या तुम और टमाटर, सलाद पत्ते और खीरा नहीं खा सकते जॉर्ज का पेट भर गया है जोर्ज, क्या तुम्हारा पेट इतना भर गया है कि तुम कुछ भी नहीं खा सकते? जोर्ज और कुछ भी नहीं खा सकता. ओ, तो तुम ये चोकलेट केक बिल्कुर नहीं खाना जाते? चोकलेट केक? वावाव, लगता है जोर्ज को दोबारा भूक लग गई. पेपा और जोर्ज ग्रैनी पिग और ग्रैन्पा पिग के घर खेल रहे हैं. टाइव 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 ग्रैन्पा पक्ड़ो! पक्ड़ो! ओ, ये क्या है? ताइनोसॉल! एक डाइनासॉर? ग्रैन्पाप क्या कर रहे हैं? मैं ये बीज बो रहा हूँ. बीज? बीज क्या करते हैं? बीज बड़े होकर पौधे बनते हैं. मैं बस एक छोटा छेद बनाऊँगा और उसमें बीज डाल दूँगा. फिर मैं इसे मिट्टी से ढख दूँगा और पानी डालूँगा. मेरे बाग की हर चीज इन छोटे बीजों से ही उगी है. ये बड़ा सेब का पेड भी? ये चोटा बीज बड़ा होकर एक छोटा सेब का पेड बन जाएगा इस तरहां. और ये चोटा सेब का पेड बन जाएगा एक बड़ा सेब का पेड इस तरहां. और इस सेब में बहुत सारे बीज है. और सेब के पेड उगाने के लिए? बिल्कुल ठीक. ग्राइपा, ग्राइपा, मुझे भी एक बीज लगाना है. क्या तुमें एक स्ट्रॉबेरी का बीज लगाओगी? हाँ, बिल्कुल. ये बीज बढ़कर एक प्यारा स्ट्रॉबेरी का पौधा बन जाएगा. पहले एक छोटा छेद बनाओ. फिर मैं ये बीज डालूंगी और मित्ती से डग दूंगी. क्या मैं इसमें पानी डालू? नई, नई, मैं पानी डालूंगी. ठीक है, अब हमें इसके बढ़ने का इंतिजार करना है. पैपा और जॉर्ज बीज के बढ़ने का इंतिजार कर रहे हैं. इसमें तो कुछ भी नहीं हो रहा है. तुम्हें धीर अज रखना होगा, पैपा. इसको बढ़ने में बहुत समय लगेगा. पैपा, जॉर्ज, घर जाने का समय हो गया. लेकिन हम इस पौधे के बढ़ने का इंतिजार कर रहे हैं. मुझे चाय के साथ स्ट्रॉबेरिज चाहिए. चिंता मत करो पैपा, अगली बार जब तुम आओगी तो ये बीज एक पौधा बन चुका होगा. और फिर हमें स्ट्रॉबेरिज मिलेंगी. आव चले पैपा. बाई बाई ग्राइबाई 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 ग्राइब ग्रेंपा हम आ गए पैपा और जॉज फिर से खेलने आये हैं ग्रेंपा ग्रेंपा क्या मेरा पौधा बढ़ गया हाँ देखो त्रोबेरीज शुक्रिया ग्रेंपा ग्रेंपा क्या हम कुछ और उगा सकते हैं हाँ अब जॉज की बारी है लगाने की हाँ जॉज तुम लगाओ गाजर ग्रेंपा मेरे खाल से जॉज गाजर लगाना चाहता है जॉज क्या तुम गाजर उगाना चाहते हो ना तुम क्या उगाना चाहते हो जोर्ज ने कुछ सोच दिया है जो वो उगाना चाहता है डाइनसौर जोर्ज उगाना चाहता है एक डाइनसौर पेड़ तुम भी जोर्ज डाइनसौर पेड़ पर नहीं उगते हैं जोर्ज जोर्ज परिवार नियुजियम जा रहे है डाइड़ी म्यूजियम क्या होता है ऐसी जगह जिसमें बहुत पुरानी और दिल्चस्प चीजे होती है आपसे भी पुरानी? हाँ मुझसे बहुत बहुत पुरानी वह बहुत ही पुरानी एक कमरे में राजा और रानियों की बहुत सारी चीजे भरी पड़ी हैं मुझे राजा रानी का कम्रा देखना है वहाँ और एक कम्रा है जिसमें असली डाइनसौर है वो, दाइनिसार हलो ममे पिग हलो मिस राबिट कितने टिकेट शाहिए आपको दो बड़े और दो बच्चे दाइनिसार और एक डाइनसार पैपा को वो कमरा देखना है जिसमें कई साल पहले हुए राजा और रानियो की चीज़े हैं वाँ टाइनिसार पर जोज को असली डाइनसार देखना है रोना मत जोज इसके बाद हम जाइनसार देखने जाएंगे पैपा ये सारे चीज़े कई साल पहले रानि इस्तेमाल करती थी ये है रानि की खास कुरसी उसे सिंगासन कहते हैं बहुत सुन्दर है ये है रानि की ड्रेस कितनी प्यारी है देखो पैपा ये है रानि का सोने का मुकुट वाव बहुत सुन्दर है ममी रानि का टीवी कहा है पैपा उस समय टीवी नहीं होते थी टीवी नहीं थी पर क्या उनके पास कम्प्यूटर थे नहीं, उस समय कम्प्यूटर भी नहीं थे वो तिन भर क्या करते थे मामी, अगर मैं रानी होती तो जितना चाहूं उतना केक खाती पेपा खुद को रानी समझ रही है यामी क्या आपको कुछ और चाहिए रानी पेपा? हाँ और केक प्लीज अभी लाकर देती हूं चलो अभी सब लोग आ रही हूं डैडी डैडी, मैं हूं रानी पेपा मुझसे बात करते वक्त आपको जुक ना होगा ओ, मुझे प्लीज माफ कर दीजी रानी साहिबो और वैसे आप क्या करते हैं? मैं आपका डैडी हूं ये तो बड़ा मज़ेदार काम होगा हाँ, बड़ा ही मज़ेदार काम है ये और ये कौन सा कमरा है? ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर का कमरा? जो आज ये डाइनसौर का कमरा है डाइनसौर डाइनसौर कहा है? वो कही कमरे में ही है मुझे नहीं दिख रहा लगता है बहुत ही छोटा डाइनसौर है असल में पेपा वो बहुत ही बड़ा है वाँ यह असली डाइनसौर की हज्डियां है दाइनुसार जोर्ज खुद को डाइनसौर समझ रहा है दाइनसौर आ गया बचाओ, बचाओ डाइनसौर का कमरा जोर्ज को सबसे ज्यादा पसंद है राजा और रानी का कमरा मुझे सबसे ज्यादा पसंद है और लगता है डाइडी पिक पहले ही अपनी पसंद के कमरे में चले गए वो कौन सा कमरा है ममी जिस कमरे में केक्स है डाड़ी पिक को पसंद है म्यूजियम का क्याफे चलो आकर खा लो ओ हां ये सबसे अच्छा कमरा है स्कूल का नाटक पेपा की क्लास एक नाटक करने वाली है लिटल रेड राइडिंग हुड हुरे सभी बच्चों ने एक नाटक में भाग लिया है उन्हें घर में प्राक्टिस करनी होगी पेपा होगी लिटल रेड राइडिंग हुड मम्मी पिग ने पेपा को तयार किया है और डाड़ी पिग पेपा की प्राक्टिस में मादद कर रहे है तो बताओ पेपा तुम्हें क्या बोलना है मैं हूँ लिटल रेड राइडिंग हुड बहुत अच्छे उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ मैं दादी से मिलने जा रही हूँ शाबाश पेपा डाड़ी डाड़ी बनेगा बड़ा भेडिया दादा डाग और ममी डाग प्राक्टिस में उसकी मदद कर रहे है मैं हूँ बड़ा भेडिया बोलने के बाद हसना नहीं डाणी तुम्हें डराव ना लगना चाहिए देखो मैं कैसे करता हूँ मैं हूँ एक बड़ा पुरा भेडिया और मैं तुम सबको खाजाओंगा देखाँ? हाँ सच मुझ बहुत डरावना था पेड्रो पोनी शिकारी बनने वाला है वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा मैं एक शिकारी हूँ और पेड्रो थोड़ा शर्मीला है तुम कहना मैं तुम्हें भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये मैं तुम्हें भगा दूँगा बुरे भेडिये शाबाज पेड्रो रिबेका रैबिट दादी बनने वाली है मैं क्या बोलू, ममी? देखते हैं, नाटक के शुरुवात में बड़ा-बुरा भेडिया तुम्हें अलमारी में बंद कर देगा. नाटक के अंत में तुम्हें शिकारी बचा लेगा. और तुम कहोगी थैंक यू. कहो थैंक यू. थैंक यू. बहुत अच्छे, रिबेका. स्कूल में नाटक देखने सभी आए हैं. आप सभी का स्वागत है. हम पेश कर रहे हैं. दे लिटल रेज राइडिंग हुड. तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से. प्लीज, प्लीज, कलाकारों की फोटो लीना मना है. ऐसा मत कीजिए. और अब शिरू करते हैं हमारे नाटा. दाधी घर पर हैं. पर ये महमान कौन है? मैं हू बडा बुरा भेरिया. क्या बाद है, दाणी? ओहो, आगे क्या बोलना है? दाणी भूल गया. दाधी, आप अलमारी में चले जाओ. अलमारी में जाओ. बडा पुरा भेरिया दाधी बनने की नकल कर रहा है. मैं हू लिटल रेड राइडिंग हुड. मैं दाधी से मिलने जा रही हूँ. शावाश, पेपा. डाधी, आपको फोटो नहीं कीचने चाहिए. ओहो, सारी, पेपा. जारी रखो. मैं अपने दाधी से मिलने जा रही हूँ. तुम मेरी दाधी की तर नहीं दिख रही हो. तुमारे आखे कितनी बड़ी है. तुमारे दाध कितने बड़े है. तुम मेरी दाधी नहीं हो. तुम एक बड़े बुरे भेड़िये हो. बचाओ, कोई, बचाओ, बचाओ. पर देखो, यहां कौन आया है? यह है शिकारी पेदरो. पेदरो, बचाओ, कोई, बचाओ. बिल्कुल सही वाक्त पर, शिकारी पेदरो. पेदरो थोड़ा शरमीला है. पेदरो, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ चलूँ? हाँ, प्लीज. तुम बहुत ही सराती बेरिये हो. मैंने आपको बचा लिया दादी. तांक्यू. शाबाज, शाबाज. बहुत अच्छे. पेदरो, तुमने बहुत अच्छा किया. तुम बिल्कुल मेरे ही अच्छे थे. तुम बिल्कुल मेरे ही जितने अच्छे थे. रात हो चुकी है, पेपा और जॉर्ज सोने जा रहे हैं गुद नाइट पेपा और जॉर्ज मामी, टैड़ी बोलो पेपा मुझे नीन नहीं आ रही है, क्या आप मुझे कहानी सुनाओगे? पर शायद जॉर्ज को नीन दा रही है और उसे कहानी नहीं सुननी जॉर्ज, क्या तुम्हे कहानी सुननी है? हाँ बोलो ठीक है, मैं तुम्हे सिर्फ एक कहानी सुनाओगा अगर डैड़ी पिग ने तुम्हे कहानी सुनाई तो प्रॉमिस करो कि तुम दोनों सो जाओगे हम प्रॉमिस करते हैं तो आज में तुम्हें स्लीपी प्रिंसस की कहानी सुनाओंगा क्या ये एक अच्छी कहानी है? लगता है बोरिंग है बोरिंग नहीं बलकि बहुत अच्छी है क्या उसमें छोटी सी राजकुमारी है? पैपा, अगर तुम बाते करती रहोगी, तो डारी पे कहानी कैसे सुनाएंगे? सॉरी मामी, क्या कहानी में एक छोटी सी राजकुमारी है, डारी? हो, हाँ, कहानी में एक छोटी राजकुमारी है. हम, एक स्लीपी प्रिंसेस. बहुत पहले की बात है, एक महल में एक छोटी राजकुमारी रहती थी, और उसे कहते थे स्लीपी प्रिंसेस. डाडी, उसे ऐसा क्यों कहते थे? ये में बाद में बताऊंगा. क्या स्लीपी प्रिंसेस बहुत सुन्दर थी? हाँ, बहुत सुन्दर, उसे अपने आपको आईने में देखना बहुत पसंद था ओ, मैं कितनी सुन्दर हूँ उस महल में और कॉन-कॉन रहता था अब, वहाँ अब उस महल में रहते थे, एक छोटा सा प्रिंस, क्वीन ममी, और केंग डाड़ी बिल्कुल, वह सभी साथ रहते थे किया खिंग्डारी का भी पेट बड़ा था? बिल्कुल नहीं, वह तो हैंसम थे, मेरी तरह और हाँ, वहाँ पर एक ड्रागन भी था डाइनसौर डाइनसौर? अरे हाँ, वह ड्रागन नहीं था, वह डाइनसौर था बाहर एक बड़ा भयांकर डाइनसौर था वहाँ, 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 वहाँ ओहो, शायब वह डाइनसौर एकना भी भयानक नहीं था, हैना, डाइबी-पिक? सारी, जोर्च, नहीं, वह डाइनसौर बहुत दयालू था वह सिर्फ खास खाता था डाइडी पेग ओपस, सौरी, मैं भी डाइनसौर बन गया डाइडी, प्रिंसेस को स्लीपी प्रिंसेस क्यों कहते थे वही तो बता रहा हूँ वो क्या हुआ, शाम हो गई तारे और चान दिखने लगे और सब को बहुत मींद आने लगे और सबसे ज्यादा मींद स्लीपी प्रिंसेस को आई पैपा नेंद आ रही है नहीं डाडी, मुझे बिल्कुल नहीं आ रही पर किसी को आ गई है जोर्ज, उठो भी कानी कान सुनना है कि नहीं पैपा को तो नहीं नहीं आ रही होगी पर स्लीपी प्रिंसेस सो गई थी सारा दिन आईने में देख कर वो पूरी थरा से ठक गई थी चलो तुम्हें बिस्तर पर सुलाता हूँ गुड नाइट और फिर इस तरह से स्लीपी प्रिंसेस गहरी नीन सो गई कहाने के लिए थैंक यू किंग डाडी और हमारे चोटे प्रिंस और प्रिंसेस को भी बढ़ा मजा आया गर्मी का दिन सूरत चमक रहा है बहुत ज्यादा धूप है कितना प्यारा सुहाना दिन है पेपा और जॉज ने अपने जूते पहने हुए हैं मिठी के गड़ों में कूदने के लिए मजे मिठी के गड़े बहुत पसंद है ओफो धूप इतनी तेज है कि सारे गड़े सूख गए है ममी टैरी गड़े सारे सूख गए है और हम उनमें कूद नहीं सकते कोई बात नहीं पेपा इतनी धूप है तो तुम अपने स्विमिंग पूल में खेल सकती हो हाँ स्विमिंग पूल लेकिन पहले तुमें अपने स्विमिंग कॉस्च्यूम पहनने होगी जी ममी पिग पेपार जॉज ने अपने स्विमिंग कॉस्च्यूम पहन लिये है ममी पिग ने भी स्विमिंग कॉस्च्यूम पहन लिया है और डाडी पिक नभी सुमिंग कोश्म पहन लिया है. बहुत धूप है. तुमें सन क्रीम की जरूरत पड़ेगी. याक! बहुत चिपचपार गन्दा है. याक! इसकी क्या जरूरत है? है? आज हम सब को जरूरत है. ओू! चलो चॉर्ज, इस पैडलिंग पूल में हम थोड़ी हवा भर देते हैं, डाड़ी पिग पैडलिंग पूल में हवा भर रहे हैं, कितना आसान है, पैपानी पाइप पकड़ी और मम्मी ने पानी शुरू कर दिया, पानी कहा है, वाब, पैपा और जोर्ज को अपना पैडलिंग पूल बहुत पसंद है, आइस क्रीम आइस क्रेम, मिस रबिट आइस क्रीम लाई है, आइस क्रीम, अगरमी के दिनों में मिस रबिट आइस क्रीम बेचती है, मामी, डारी, क्या जोज और मैं आइस्क्रीम खा सकते हैं? अच्छा ठीक है, वैसे भी आज बहुत ज्यादा गर्मी है हुरे! क्या मुझे भी आइस्क्रीम मिलेगी? सबको आइस्क्रीम पसंद है हलो मामी पिक, पेपा और जोज हलो मिस्स राबिट, आपको कौन से आइस्क्रीम चाहिए? क्या मुझे कौन मिल सकता है प्लीज? हाँ, जरूर मिल सकता है पेपा तैंक यू मेरे लिए और डाडी पिक के लिए भी वही देना प्लीज और छूटी मिस्टर जोज को क्या चाहिए? डाइनिसार डाइनिसार? बद जोज, वो हर चीज के लिए डाइनिसार कहता है पर अच्छी बात ये है कि मेरे पास डाइनिसार की आकार में एक कैंडी है ये लो डाइनिसार जोज, पिघलने से पहले अपनी आइस कैंडी खतम करो जोज को डाइनिसार की आइस कैंडी इतनी पसंद है कि वो उसे खतम नहीं करना चाहता थैंक्यू मिस्स राविट सब मज़े करो जोज, मुझे लगता है तुम्हें अपनी आइस कैंडी खतम करनी चाहिए पिखलने और जमीन पर गिरने से पहले ओह ओह जोज की डानसौर आइस कैंडी पिखलकर जमीन पर गिर गई कई बात नहीं जोज, तुम डाडी के आइस क्रीम में से खा सकते हो, वो बुरा नहीं मानेंगी इतनी ज्यादा गर्मी है कि डाडी पिख सो गए डाडी पिख को गर्मी लग रही है चलो नो ठंदा करने के लिए पर पानी डाते अच्छा इडिया है पैपा क्या हुआ आप गर्मी से पूरे लाल हो गए थे इसलिए हमने आप पर पानी डाला अच्छा थेंक यू पैपा देखो पानी के गड़े चलो जोज जूते पहनो पैपा और जॉज ने अपने जूते पहने हैं पैपा और जॉज को ऐसा गर्मी वाला दून पसंद है पर सबसे ज्यादा उन्हें गड़ों में उपर नीचे कूदना पसंद है